वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का स्टडी for civil services में। काफ़ी दिन बाद मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैंने आपको बताया भी था कि कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से मैं वीडियो नहीं बना, मतलब वीडियो मैं नहीं बना पा रहा था, लेकिन अब वो समस्याएँ दूर हो चुकी हैं और अब हम फिर से जो है अपनी तैयारी में लगातार उसी स्पीड से जुट जाएंगे जिससे हम पहले काम कर रहे थे। तो आ, मुझे याद है कि मैंने जो लास्ट टॉपिक ख़त्म किया था वो थी राज्यसभा। बेसिकली हम संसद पढ़ रहे थे, संसद में हमने राज्यसभा पढ़ ली थी। अब हम जो है आगे बढ़ेंगे और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है लोकसभा। तो लोकसभा के बारे में जो बेसिक फैक्ट है उनकी आज हम जानकारी लेंगे। एक चीज़ और बता दूं कि हमने अपना जो है टेलीग्राम चैनल बना लिया है, ठीक है, उसका लिंक जो है आपको नीचे पिन कमेंट में मिल जाएगा, ठीक। तो वहाँ पे जा कर के आप उसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि जो भी आप पीडीएफ वगैरह मांगते रहते हो ना वो उसी टेलीग्राम पर ही मिलेगी। तो यहाँ मैं ऐसे तो नहीं सबको नहीं दे पाऊँगा, तो वहाँ पर वो है आपको जो आसानी से मिल जाएंगी, बहुत सारी पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाती हैं, ठीक है। आ, बहुत जल्दी मैं वहाँ पर क्विज भी स्टार्ट करवाऊँगा, तो एक बढ़िया जो है आपकी तैयारी होती रहेगी उस टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के जल्दी से आ, अपना जो टॉपिक है इसको शुरू करते हैं। बात करेंगे लोकसभा की। देखिए राज्यसभा हमने पढ़ लिया था। राज्यसभा में हमने क्या क्या पढ़ा था? राज्यसभा में हमने पढ़ा था कि राज्यसभा संसद का स्थायी सदन है, पहली बात। संसद का उच्च सदन है, दूसरी बात। और तीसरी बात ये कि अगर कोई पूछे राज्यसभा का कार्यकाल क्या है, तो राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं है, क्योंकि राज्यसभा एक स्थायी सदन है, इसीलिए हमेशा रहता ही है। कार्यकाल जो होता है छः वर्ष, वो राज्यसभा के सदस्यों का होता है। फिर हमने कुछ पावर्स भी देखी कि अगर कोई आपको आ, आ, अखिल भारतीय स्तर की कोई सेवा बनानी है, जैसे आईएएस आईपीएस वगैरह है, तो वो बनाने का अधिकार केवल और केवल राज्यसभा के पास है, लोकसभा के पास नहीं है। ये सारी चीज़ें हमने देख ली थी, है ना। अभी आज हम आगे बढ़ेंगे। देखो लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है? साढ़े पाँच सौ है। इनमें से 530 सदस्य राज्यों के प्रतिनिधि होते हैं और 20 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों से आते हैं। इस तरीके से टोटल साढ़े पाँच सौ है, ठीक है। वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं? 543 कैंडिडेट्स हैं, ध्यान रखना, जिनमें से 530 सदस्य राज्यों से और 13 जो सदस्य हैं वो यूटी से आते हैं, यूनियन टेरिटरीज से आते हैं, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, अब चूंकि देखो लोकसभा चुनाव होने वाला है अगले महीने, हमारे यहाँ पे लोकसभा चुनाव है, तो फिर आप इसको पढ़ लो, काफ़ी हेल्प करेगा आपको चुनाव को भी समझने में। लोकसभा में राज्यों के प्रतिनिधियों का चुनाव सीधे तौर पर राज्यों के क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों के लोगों के द्वारा किया जाता है, ठीक है। यानी डायरेक्टली लोग इसको चुनते हैं। लोकसभा का चुनाव डायरेक्ट चुनाव है भारत में, हम सब लोग सीधे सीधे इस चुनाव में भाग लेते हैं। चुनाव सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी इसका मतलब यह है एडल्ट फ्रेंचाइजी पर यह डिपेंड करता है, यानी हम सब लोग जो 18 वर्ष से ऊपर के हैं वो इसमें वोट डाल सकते हैं। पहले ऐसा नहीं था, पहले चुनाव में वोट डालने की एज इक्कीस साल थी, ध्यान रखना, ठीक है।
प्रत्येक भारतीय जिसकी आयु अठारह साल है या आ, मतलब अठारह साल है और जो संविधान के किसी कानून के प्रावधान के तहत अयोग्य नहीं ठहराया गया है, वो इसमें वोट डाल सकता है, ठीक है। हाँ, ये बात ध्यान रखना। जेल वगैरह में हो तो फिर वोट वोट नहीं डाल पाओगे, ये भी याद रखना। जैसा कि मैंने बताया कि पहले जो है एज इक्कीस साल थी तो वही है। इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठासी के द्वारा मतदान की आयु इक्कीस से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। ये अठासी नहीं है, ये मेरे हिसाब से नवासी होगा, आप लोग एक बार इसको चेक कर लेना, ठीक है। देखो, संविधान ने संसद को केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधियों को लोकसभा में चुनने के तरीके को निर्धारित करने का अधिकार दिया है। यानी संसद को अधिकार है कि जो केंद्र शासित प्रदेश है उनके प्रतिनिधियों को लोकसभा में कैसे लाया जाएगा, ठीक है। संसद ने केंद्र शासित प्रदेशों के लोगों के सदन के लिए प्रत्यक्ष चुनाव अधिनियम उन्नीस सौ पैंसठ में बनाया, जिसके द्वारा केंद्र शासित प्रदेशों से लोकसभा के सदस्यों का भी प्रत्यक्ष चुनाव किया जाएगा। यानी जो यूनियन टेरिटरीज हैं वहां से भी डायरेक्टली चुनाव की व्यवस्था है। यदि लोकसभा में समुदाय का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है तो राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्यों को नामित कर सकता है। हालांकि अब ये जो रिजर्वेशन है ये खत्म कर दिया गया है, ध्यान रखना, ठीक है। मूल रूप से इस प्रावधान को 1960 तक संचालित किया जाना था, लेकिन इसे पचानवे में संविधान संशोधन 2009 द्वारा 2020 तक बढ़ा दिया गया, ठीक है। आज के समय की स्थिति यह है कि 25 जनवरी 2020 से जो एंग्लो इंडियन समुदाय का आरक्षण था लोकसभा में, ये खत्म कर दिया गया है, ठीक है। यानी जो दो मेंबर एंग्लो इंडियन समुदाय के आते थे लोकसभा में, इनको ख़त्म कर दिया गया है, ठीक है। इनसे ये कहा गया है कि अब ऐसी स्थिति नहीं है कि आपको जो है दिक्कत हो, है ना, भारत काफ़ी आगे बढ़ चुका है और अगर आपको लगता है कि आपको लोकसभा में आना है तो खुले चुनाव में आइए, इलेक्शन में खड़े होइए, वोट जीतिए और आ जाइए। अब आपको डायरेक्ट नॉमिनेशन यहाँ पर नहीं मिलेगा, ठीक है। इन लोग के चुनाव की व्यवस्था नहीं थी, ये डायरेक्टली आते थे, तो वो व्यवस्था अब खत्म कर दिया। अनुच्छेद चौरासी फर्स्ट बी के अनुसार राज्य परिषद के चुनाव के इच्छुक व्यक्ति की न्यूनतम आयु तीस वर्ष से कम नहीं और लोकसभा की एक सीट के लिए आयु पच्चीस वर्ष से कम नहीं। यानी कहने का अर्थ है कि अगर आपको राज्यसभा में जाना है तो तीस साल और लोकसभा में जाना है तो पच्चीस साल उम्र होनी ही चाहिए, ये नियम है, <coughs> ठीक है। आगे देखो, संविधान के अनुच्छेद बयासी के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आधार पर है। यह व्यवस्था पहले 2002 मतलब पहले सन 2000 तक थी, परंतु चौरासी में संविधान संशोधन 2001 के द्वारा इसे 2026 तक नियत कर दिया है। यानी एक बात को और ध्यान रखना कि जितनी भी सीटें हैं, चाहे लोकसभा की हों या राज्यसभा की हों या विधानसभा की हों, ये सारी की सारी सीटें साथियों 1971 की सेंसस पर आधारित है, उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है। सवाल उठता है उन्नीस सौ इकहत्तर ही क्यों, 2001 क्यों नहीं?
2011 कर लेते, नहीं, हमने 1971 ही रखा है। क्यों रखा है उसका रीज़न है। देखो भाई, इस बात को आप लोग समझ लो अच्छे से। देखो भाई, 1971 की जनगणना को इसलिए आधार बनाया गया क्योंकि जितनी भी राज्यों की सीटें हैं, ये इनका, इनको बांटने का जो आधार है वो है जनसंख्या। यही तो है, जनसंख्या के आधार पर ही तो बांटा गया है। अब जनसंख्या की अगर हम बात करेंगे तो नॉर्थ इंडिया में, उत्तर भारत में आबादी ज़्यादा है, ठीक है। जैसे आप यूपी देख लो, बिहार देख लो, पश्चिम बंगाल देख लो, है ना, यहाँ पर आबादी बहुत ज़्यादा है। तो अगर हम आबादी के हिसाब से सीटें बांट रहे हैं तो इन राज्यों के पास तो बहुत सारी सीटें पहुँच जाएंगी, है ना। तो तर्क ये है कि आबादी के हिसाब से सीटें बांट रहे हैं, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन अगर आबादी के हिसाब से ही सीटें बटेंगी तो फिर तो हर राज्य अपनी आबादी बढ़ाएगा, और अगर और अगर प्रत्येक राज्य, हर राज्य अपनी आबादी को तेज़ी से बढ़ाने लगेगा तो देश की जनसंख्या का क्या हाल होगा, देश के संसाधनों का क्या हाल होगा, सोचा जा सकता है। इसीलिए दक्षिण भारतीय राज्यों ने यह कहा कि आबादी को अगर आपको आधार बनाना है तो कुछ इस तरीके से बनाइए कि हमारी सीटें यानी दक्षिण भारतीय सीटें और उत्तर भारतीय सीटें करीब करीब बराबर हों, है ना। इसीलिए हमने तय किया कि हम 1971 की जनगणना को आधार बनाएंगे। 1971 में जब जनगणना हुई थी तो जितनी आबादी उत्तर भारतीय राज्यों की थी करीब करीब उतनी ही राज्य आबादी दक्षिण भारतीय राज्यों की थी। इससे हुआ ये कि अब उत्तर भारत और दक्षिण भारत की सीटों का बंटवारा अच्छे तरीके से हो गया है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा, तो होगा ये कि दक्षिण भारतीय राज्यों में ये मैसेज आएगा कि एक तो हम अपनी आबादी को कम रख के देश को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे रहे हैं, भाई आबादी कम रहेगी तो देश के लिए अच्छी बात है ना। तो एक तो जो राज्य आबादी को कम रख के देश को आगे बढ़ा रहा है उसी की सीटें आप कम कर दोगे, और दूसरे राज्य जो धनाधन आबादी बढ़ाए जा रहे हैं, देश के संसाधनों को खाए जा रहे हैं, उनको और ज़्यादा सीटें दे दो, तो ये तो गलत मैसेज जाएगा ना। इसी वजह से हमने 1971 की आबादी को चुना है, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है, कि 1971 ही क्यों। और दूसरा ये भी याद रखना कि ये जो सीटें जो हैं ये 2026 तक फिक्स है, इनमें कोई बदलाव नहीं होगा, ठीक है। आगे देखो, लोकसभा में राज्यों को जनसंख्या के आधार पर सीटें आवंटित होती हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। लोकसभा की प्रथम, लोकसभा की अवधि प्रथम अधिवेशन के लिए नियत से 5 साल तक होगी, यानी इसकी अगर हम आ, कार्यकाल की बात करेंगे तो लोकसभा का कार्यकाल होता है पहली बैठक से अगले 5 वर्ष तक, ध्यान रखना। लोकसभा का कार्यकाल 5 साल है, राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं है। राज्यसभा एक स्थायी सदन है, या, याद रखना इस बात को, ठीक है। हालांकि अगर राष्ट्रपति चाहे तो बीच में इसको भंग भी कर सकता है। आपातकाल में संसद की अवधि एक बार में 1 साल तक बढ़ाई जा सकती है। अगर इमरजेंसी है, चुनाव नहीं हो सकता, तो ऐसी कंडीशन में लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकते हैं, एक बार में कितना, 1 साल, ठीक है। आपातकाल की घोषणा प्रवर्तन में न रहने के पश्चात किसी भी अवधि में जो है इसका विस्तार 6 महीने से अधिक का नहीं होगा। आपातकाल है तो 1 साल बढ़ा सकते हैं, लेकिन अगर आपातकाल खत्म हो गया है तो 6 महीने के भीतर चुनाव करवा लिया जाएगा हर हालत में।
लोकसभा का सदस्य बनने की न्यूनतम आयु 25 साल है, जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया। लोकसभा का स्थगन अध्यक्ष करता है, स्थगन मतलब उसको रोकना, ठीक है, जबकि सत्र अवसान और विघटन राष्ट्रपति करता है। देखो इन दोनों में अंतर है, स्थगन का मतलब होता है रोकना और विघटन का मतलब होता है समाप्त कर देना। तो लोकसभा की कार्रवाई को रोकने का अधिकार तो लोकसभा अध्यक्ष के पास है, लेकिन लोकसभा अध्यक्ष ये चाहे कि मैं लोकसभा को भंग कर दूं, समाप्त कर दूं, ऐसा नहीं कर सकता। ये अधिकार किसके पास है? ये अधिकार फिर राष्ट्रपति के पास है। तो दोनों को आप अच्छे से समझ लो। स्थगन का मतलब है एडजर्न, यानी उसको उसको रोक देना, उसकी कार्रवाई को रोक देना, और विघटन का मतलब है डिसॉल्व, यानी बिल्कुल ख़त्म ही कर देना। तो लोकसभा अध्यक्ष सदन को रोक तो सकता है लेकिन ख़त्म नहीं कर सकता। ख़त्म कौन करेगा? राष्ट्रपति। ध्यान रखना इस बात को। अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार लोकसभा के सभी सदस्यों द्वारा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव लोकसभा के सदस्यों से ही किया जाता है, यानी लोकसभा में जो एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होगा वो लोकसभा के सदस्यों से ही होगा। अनुच्छेद चौरानवे के अनुसार लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को देता है, नॉर्मल बात है, ठीक है। लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा हटाया जा सकता है, यानी अगर हम लोकसभा अध्यक्ष को हटाना चाहें तो हमें क्या करना पड़ेगा? लोकसभा के जितने भी सदस्य हैं वो एक प्रस्ताव पास करें और फिर उस प्रस्ताव के पास होते ही लोकसभा अध्यक्ष अपने पद से हटे हुए मान लिए जाएंगे। जब अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को पद से हटाने संबंधी कोई संकल्प विचाराधीन है, यानी उनको हटाने की प्रक्रिया चल रही है, तब वे संसद में उपस्थित रहते हुए भी पीठासीन नहीं होंगे। यानी अगर सद अगर लोकसभा अध्यक्ष को हटाने की कार्रवाई चालू है तो भले जो है अध्यक्ष सदन में हों, लेकिन वो फिर अध्यक्ष की कुर्सी पर नहीं बैठेंगे क्योंकि उनको हटाने का प्रस्ताव चल रहा है। जब अध्यक्ष को उनके पद से हटाने का कोई संकल्प लोकसभा में विचाराधीन हो तब वह पहले मत के तो अधिकार होंगे, परंतु मत बराबर होने की स्थिति में निर्णायक मत नहीं दे सकते। ये बात आप ध्यान रखिएगा। लोकसभा का अध्यक्ष अपना कास्टिंग वोट यानी निर्णायक मत का प्रयोग केवल तब करते हैं जब किसी विषय के संदर्भ में हुए मतदान में सत्ता पक्ष तथा विपक्ष के वोट बराबर हो जाएं और मामला टाई हो जाए, ठीक है ना। हाँ, देखो ये बात को ध्यान रखना। लोकसभा में होता क्या है, लोकसभा में भैया ऑब्वियस बात है कानून बनते हैं। कानून कैसे बनते हैं? वोटिंग के माध्यम से। मान लो कोई प्रस्ताव आया, अब प्रस्ताव पर वोट पड़ते हैं कि साहब इसके पक्ष में कौन है और इसके विपक्ष में कौन है। लोग वोट डालते हैं। कौन लोग वोट डालते हैं? जो लोकसभा के सदस्य हैं वो लोग वोट डालते हैं, सांसद जी। अब होता क्या है इसमें, होता ये कि कुछ वोट पक्ष में पड़ते हैं और कुछ वोट विपक्ष में पड़ते हैं। लोकसभा अध्यक्ष को ऐसी स्थिति में पहले वोट डालने का अधिकार नहीं है, वो पहले वोट नहीं डालेगा। मान लो इधर हो गए सौ वोट, इधर हो गए पचास वोट, तो भी वोट नहीं डालेगा, क्योंकि फिर पक्ष के वोट ज़्यादा हैं तो विधेयक पास हो जाएगा। लेकिन मान लो स्थिति कुछ ऐसी हो जाए साहब कि जितने वोट पक्ष में पड़े, मान लो पक्ष में पड़े पचास वोट और विपक्ष में भी पड़ गए पचास वोट, अब होगा क्या, अब मामला हो गया टाई। अब मामला टाई हो गया तो फिर ऐसी स्थिति में कास्टिंग वोट यानी निर्णायक मत देने का अधिकार लोकसभा अध्यक्ष के पास होगा। ऐसे में लोकसभा अध्यक्ष जिधर वोट कर देगा, उसने पक्ष में वोट कर दिया तो पास हो जाएगा और विपक्ष में वोट कर दिया तो फेल हो जाएगा, दोनों ही बातें हैं। तो ये होता है कास्टिंग वोट, ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखो, प्रोटर्म स्पीकर, आम चुनाव के बाद नवनिर्वाचित लोकसभा सदस्यों को शपथ दिलाने का काम प्रोटम स्पीकर करता है। देखो ध्यान रखना इस बात को, ठीक है ना। हाँ, यानी अभी जब अभी जैसे कि अगले महीने इलेक्शन है, तो इलेक्शन है तो जो भी सदस्य चुन करके आएंगे लोकसभा के, उन सदस्यों को शपथ कौन दिलाएगा, उनको शपथ दिलाने का काम प्रोटेम स्पीकर करेगा। इसका काम बस इतना ही होता है कि सस, आ, कि जो भी नए सदस्य चुन करके आए हैं उनको शपथ दिलवाना। शपथ दिलवाने के बाद ये ऑटोमेटिक पद खत्म हो जाता है और उसके बाद सब लोग मिलकर के आपस में नए अध्यक्ष का चुनाव करते हैं, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। प्रोटेम स्पीकर बनेगा कौन, तो जो लोकसभा में नॉर्मली सबसे सीनियर होता है उसको जो है प्रोटेम स्पीकर बना दिया जाता है। प्रोटेम स्पीकर, स्पीकर का सिंपल सा मतलब है ये कि आपकी नियुक्ति केवल और केवल इसलिए की जा रही है ताकि आप जो है सदस्यों को शपथ दिलवाओ, बात खत्म, और कोई काम नहीं है इनका, ठीक है। हाँ, अनुच्छेद पचासी के अनुसार लोकसभा के एक सत्र में एक सत्र के अंतिम बैठक और आगामी सत्र की पहली बैठक के बीच छः माह का छः माह से अधिक का समय नहीं होना चाहिए। यानी सीधी सी बात है, लोकसभा की दो बैठकों के बीच में छः माह से ज़्यादा का समय नहीं होगा, ठीक है, छः महीने के भीतर मीटिंग हो जाएगी। इस प्रकार लोकसभा के कम से कम एक साल में दो सत्र बुलाए जाते हैं, ये नियम है। अनुच्छेद सौ के अनुसार लोकसभा या राज्यसभा का कोरम, कोरम मतलब गणपूर्ति, कुल सदस्य संख्या का एक बटा दस भाग होता है। देखो कोरम क्या होता है, कोरम का मतलब है कि अगर आपको लोकसभा की बैठक शुरू करनी है, ठीक है, लोकसभा की बैठक शुरू करनी है। अब जैसे मैं ऑफलाइन क्लास लेता हूँ, ऑफलाइन क्लास में जैसे क्या मान लीजिए सौ बच्चों का बैच है, तो सौ बच्चों का बैच है, मान लो सौ बच्चों का बैच है बट सौ बच्चे नहीं आते हैं, है ना, कभी साठ आते हैं, कभी सत्तर आते हैं, कभी अस्सी आते हैं। तो अगर मान लो क्लास में चालीस भी बच्चे आ जाते हैं तो क्लास चलती है, लेकिन मान लो सौ बच्चों के बैच में किसी दिन जो है पाँच ही बच्चे आए तो क्या क्लास चलेगी? नहीं चलेगी। ये हो गया उसका कोरम, यानी कम से कम मुझे जो है बीस पच्चीस या तीस लोग तो चाहिए क्लास में, सौ बच्चों का बैच है तो अगर तीस भी बच्चे आ गए तो क्लास भी चल जाएगी। लेकिन अगर किसी दिन तीस से भी कम है, मान लो बीस ही बच्चे आए या पंद्रह ही बच्चे आए, तो फिर वो क्लास हॉल्ट हॉल्ट हो जाएगी। ये माना जाएगा बच्चे आज आए नहीं हैं तो अगले दिन क्लास फिर बुलाई जाएगी। ये होती है गणपूर्ति, यानी क्लास को शुरू करने के लिए आवश्यक न्यूनतम स्टूडेंट्स की संख्या। वैसे यहाँ पर है तो अगर आपको लोकसभा की बैठक शुरू करनी है तो कितने सांसद कम से कम चाहिए लोकसभा के, ये होता है कोरम। और ये देखो ध्यान रखना, ये सबका सेम है, ये सबका सेम है, ये लोकसभा का भी सेम है, राज्यसभा का भी सेम है, और जो विधानसभाएं हैं राज्यों में उनका भी सेम है। कितना होता है ये? ये होता है वन बाई टेन, बट संख्या सबकी अलग अलग है क्योंकि सबकी सदस्य संख्या अलग अलग है, ठीक है। हाँ, अब जैसे हम यहाँ पढ़ रहे हैं, हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं लोकसभा, तो लोकसभा की सदस्य संख्या है साढ़े पाँच सौ, तो करीब करीब आपके पास चौवन पचपन लोग होने चाहिए। एक बटा दस मांगा है ना, तो करीब करीब आपके पास चौवन पचपन सांसद हों तब बैठक शुरू होगी, तब लोकसभा शुरू होगी। राज्यसभा में आ जाएंगे तो राज्यसभा में ढाई सौ लोग हैं, तो करीब करीब आपके पास पच्चीस लोग होने चाहिए। बात समझ रहे हैं ना? रहेगा सबका सेम ही, कितना, एक बटा दस, इस बात को ध्यान रखना। उत्तर प्रदेश राज्य लोकसभा में सबसे ज़्यादा प्रतिनिधि अस्सी भेजता है। इसके बाद महाराष्ट्र का स्थान है अड़तालीस। लोकसभा का प्रथम चुनाव पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ बावन तक चला था। यह चुनाव चार सौ नवासी सीटों के लिए हुआ था, ठीक है। प्रथम लोकसभा का पहला अधिवेशन तेरह मई उन्नीस सौ बावन को <clears throat> हुआ। पंद्रह मई उन्नीस सौ बावन को गणेश वासुदेव मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष बने। सत्ताईस फरवरी उन्नीस सौ छप्पन को अपनी मृत्यु तक इस पद पर बने रहे। पहली लोकसभा के शेष कार्यकाल के लिए अनंत शयनम अयंगर लोकसभा अध्यक्ष रहे। देखो ध्यान रखना, जो गणेश वासुदेव मावलंकर हैं ये हैं पहले लोकसभा अध्यक्ष, और ये जो अनंत शयनम अयंगर हैं ये हैं लोकसभा उपाध्यक्ष, और बाद में जब मृत्यु हो गई जीबी मावलंकर की तो फिर ये अध्यक्ष बन गए थे, है ना, क्योंकि अध्यक्ष अगर नहीं होता है तो फिर उपाध्यक्ष उसकी जगह काम करता है। उन्नीस सौ चौवन में जेबी कृपलानी सहित विपक्ष के इक्कीस सांसद द्वारा इक्कीस सांसदों द्वारा लोकसभा के पहले अध्यक्ष जीबी मावलंकर के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, जिसे लोकसभा द्वारा अस्वीकृत कर दिया गया। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष मीरा कुमार थी, ध्यान रखना। लोकसभा की विशेषाधिकार समिति में टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं, ध्यान रखेंगे। संविधान के अनुच्छेद चौरासी खा के अनुसार लोकसभा में निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष हम लोग पढ़ चुके हैं, और राज्यसभा में जाने के लिए तीस साल है। भारत में मतदाता सूची का निर्माण केंद्रीय निर्वाचन आयोग के निर्देशन और नियंत्रण में किया जाता है। ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट बात है, ये अभी क्योंकि ये चल रहा है बहुत ज़्यादा तो पेपर में आ सकता है। एक पॉइंट और देख लो, फिर इसके आगे चर्चा अगली क्लास में करेंगे। जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार लोकसभा सदस्य के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए किसी नागरिक को राज्य या केंद्र शासित क्षेत्र के निर्वाचन क्षेत्र का पंजीकृत मतदाता होना चाहिए, अर्थात उस क्षेत्र की मतदाता सूची में उसका नाम दर्ज होना चाहिए।
2003 में राज्य द्वारा राज्यसभा के निर्वाचन के लिए ऐसी बाध्यता को समाप्त कर दिया गया था। इसमें देखिए थोड़ा सा और है जिसकी चर्चा हम लोग अगली क्लास में कर लेंगे और फाइनली ये टॉपिक जो है हमारा ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जो है क्लास हमने अपनी दोबारा शुरू कर दी है, तो तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए, अच्छे से ये सारा टॉपिक हम लोग कवर कर लेंगे। मिलते हैं साथियों अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।